नमस्कार शिक्षार्थियों, आज हम पारिवारिक संसाधन प्रबंधन एवं उद्यमिता विकास विषय के अंतर्गत व्याख्यान की श्रृंखला में आज स्थानिक रचना के बारे में चर्चा करेंगे। हम जानते हैं आंतरिक सज्जा में जगह की महत्वपूर्ण भूमिका है। जिस प्रकार की जगह उपलब्ध होती है, उसी प्रकार की डिजाइनिंग भी की जा सकती है। कम जगह में अच्छा डिज़ाइन बना पाना ही एक कुशल आर्किटेक्ट एवं इंटीरियर डिज़ाइनर या घर में एक योग्य गृहिणी ही कर पाते हैं, जो कम जगह में भी अच्छी आंतरिक सज्जा की व्यवस्था कर पाते हैं। जगह ही मुख्य कारण है, बिना जगह के कुछ भी कर पाना संभव नहीं है। किसी वस्तु को उसके आयतन के अनुसार सही जगह में व्यवस्थित कर देना ही एक आदर्श अभिकल्प है। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है, जगह उतनी ही कम होती जा रही है। जगह के कम हो जाने से तथा मनुष्य की आवश्यकताओं के अनुसार कम जगह में बढ़िया डिजाइनिंग कर पाना ही उचित डिजाइनिंग है। आंतरिक सज्जा का महत्व बढ़ जाने से आर्किटेक्ट एवं इंटीरियर डिजाइनर का महत्व बढ़ गया है। कोई भी आर्किटेक्ट अपने ज्ञान का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग कर किसी जगह में तकनीकी ज्ञान द्वारा उस जगह का सही व सटीक उपयोग करने में सक्षम होता है। किसी आवास के अभिकल्प उस जगह के क्षेत्रफल के तथा मनुष्य की आय तथा उसके बजट पर निर्भर करता है। आर्किटेक्ट व इंजीनियर ने हमारी आवश्यकता के अनुरूप हमारे घर के प्रत्येक कमरों की मानक नाप रखी है ताकि हम अपनी ज़रूरतों के अनुसार उस मा, मानक नाप का अनुसरण करके घर को सुसज्जित कर सकें। हम बात करते हैं डिज़ाइन या अभिकल्प क्या है। जैसे हम जानते हैं कि मनुष्य अपने मस्तिष्क पर कल्पना कर किसी वस्तु की काल्पनिक आकृति को कोई रूप, रंग, आकार एवं बनावट देता है। कोई चित्र किसी आवश्यकता की पूर्ति होने के उद्देश्य द्वारा ही बनाया जाता है तथा उस बनी आकृति में यथावत वह सभी तकनीकी ज्ञान को भी डालने की चेष्टा करता है ताकि उसका वह ज्ञान वास्तव में साकार हो सके। इस प्रकार किसी उपयोगिता के आधार पर बना हुआ एक यह काल्पनिक डिज़ाइन या अभिकल्प तैयार हो जाता है तथा उसकी उपयोगिता के आधार पर हम उस डिज़ाइन का उपयोग कर पाते हैं। इस प्रकार बनी हुई आकार या आकृति जिसमें रूप, रंग, आकार, बनावट तथा उसका भार आदि हो, वह बनी हुई आकृति जो काल्पनिक न होकर तकनीकी द्वारा बनी हुई है, ऐसी बनी हुई आकृति को ही डिज़ाइन या अभिकल्प कहते हैं। डिज़ाइन को बनाने में डिज़ाइन के तत्व एवं डिज़ाइन के सिद्धांत के द्वारा ही हम किसी डिज़ाइन को साकार कर सकते हैं। बिना डिज़ाइन के तत्व व सिद्धांत के कोई भी डिज़ाइन अपूर्ण है। डिज़ाइन के तत्व में रूप, रेखा, आकार, रंग का होना अति आवश्यक है। वही डिज़ाइन में सिद्धांतों के होने से अधि अभिकल्प या डिज़ाइन का संभव हो पाना आसान हो जाता है। जैसे संतुलन, प्रभाव, अनुरूपता, लय, अनुपात एवं नाप से डिज़ाइन का रूप बन जाता है। हम डिज़ाइन के तत्वों के बारे में बातचीत करते हैं। सबसे पहले हम रेखा तत्व की बात करते हैं। डिज़ाइन का पहला और सबसे बुनियादी तत्व लाइन है या रेखा। ड्राइंग में रेखा एक पेन या पेंसिल का स्ट्रोक है, लेकिन ग्राफिक डिज़ाइन में यह कोई भी दो जुड़े हुए बिंदु हैं। किसी खाली अथवा रिक्त स्थान को विभाजित करने और एक विशिष्ट स्थान पर आँख को आकर्षित करने के लिए लाइन उपयोग में लाई जाती है। किसी डिज़ाइन को बनाने में रेखा महत्वपूर्ण योगदान है। सामान्यतः तीन तरह की रेखाएँ डिज़ाइन में प्रयोग की जाती हैं, लंबवत रेखा, तिरछी रेखा एवं घुमावदार रेखा। लंबवत रेखा का अपना ही महत्व है क्योंकि वह किसी डिज़ाइन को ऊँचा बनाने में बहुत सार्थक है। तिरछी रेखा तिरछी रेखा का भी डिज़ाइन में बड़ा योगदान है। तिरछी रेखा द्वारा डिज़ाइन की नाप में या सही कोण के बारे में पता लगाया जा सकता है। घुमावदार रेखा घुमावदार रेखा के द्वारा हम किसी डिज़ाइन में सुंदरता ला सकते हैं क्योंकि घुमावदार रेखा हमेशा सुंदरता के एहसास को बढ़ाती है। उपयोगकर्ता और डिज़ाइनर दोनों के लिए रंग डिज़ाइन के सबसे स्पष्ट तत्वों में से एक है। यह एक पृष्ठभूमि के रूप में अकेले प्रयोग किया जा सकता है या अन्य तत्वों के साथ लागू किया जा सकता है। जैसे कि लाइन, आकार, बनावट के साथ हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। रंग प्रत्येक चीज़ के बारे में एक कहानी बताता है। हर रंग कुछ अलग कहता है और इसका अन्य तत्वों के साथ संयोजन उस छाप को और बदल सकता है। किसी अभिकल्प में रंगों का होना अत्यंत आवश्यक है। बिना रंग के हम किसी अभिकल्प की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। अब हम आकृति के बारे में बातचीत करते हैं। आकृति डिज़ाइन को बनाने में मदद करती है। विभिन्न प्रकार के ज्यामितीय डिज़ाइन हमें कई डिज़ाइन बनाने में मदद करते हैं तथा इनका उपयोग हम कहीं पर भी कर सकते हैं। आंतरिक सज्जा में ज्यामितीय डिज़ाइन का प्रयोग कर हम अभिकल्प का आकर्षित एवं योग्य बना सकते हैं। अब हम स्थान तत्व की बात करते हैं। नकारात्मक स्थान डिज़ाइन में सामान्य रूप से सबसे कम और गलत समझा जाने वाला पहलू है। यदि साइड में कुछ हिस्सों को खाली छोड़कर चाहे वह सफ़ेद हो या कोई अन्य रंग का हो तो एक समग्र छवि बनाने में मदद करता है। नकारात्मक स्थान का उपयोग किसी अन्य तत्व के रूप में आकृतियाँ बनाने के लिए किया जा सकता है। बनावट कि जब हम बात करते हैं, बनावट डिज़ाइन की ऊपरी सतह को कहते हैं। ऊपरी सतह को बनाने के लिए हम प्रकृति से भी प्रेरणा ले सकते हैं। प्रकृति में विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ हैं तथा उनकी सतह से हम प्रेरणा ले सकते हैं किसी वस्तु की सतह को बनाने के लिए। विभिन्न प्रकार के पेड़ व पौधे में हमें भिन्न भिन्न बनावट देखने को मिलती है। अब हम डिज़ाइन के सिद्धांतों के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम संतुलन की बात करते हैं, जिसे हम बैलेंस भी कहते हैं। डिज़ाइन में संतुलन अति आवश्यक है। यदि किसी डिज़ाइन में संतुलन नहीं हो तो यह डिज़ाइन अपूर्ण है। संतुलन दो प्रकार के होते हैं, समरूपता और विषमता। हालाँकि अधिकांश डिज़ाइनर, कलाकार और रचनात्मक लोग विषमता पसंद करते हैं, किंतु सभी लोग कभी-कभार समरूपता का प्रयोग भी किया करते हैं। अतः संतुलन दो प्रकार के होते हैं, समरूप एवं विषम संतुलन। समरूप संतुलन की जब हम बात करते हैं, किसी भी डिज़ाइन में बराबर अनुपात का संतुलन हो तो उसे समरूप डिज़ाइन कहते हैं। जब हम विषम संतुलन की बात करते हैं, उसका अर्थ है जिस प्रकार डिज़ाइन में समरूप संतुलन होने से डिज़ाइन सुंदर लगता है, उसी प्रकार कभी-कभार विषम संतुलन होने से भी डिज़ाइन बहुत ही आकर्षक बन जाता है। विषम संतुलन में कोई भी दो आकृति वाला डिज़ाइन बराबर नहीं होता। वहाँ पर आकृति ऊंची नीची हो जाने से उस अभिकल्प विषम संतुलन बना रहता है तथा डिज़ाइन बढ़िया एवं सुंदर दिखाई देता है। अब हम अनुक्रम सिद्धांत की बात करते हैं। किसी भी डिज़ाइन में क्रम आ जाने पर वह अभिकल्प अच्छा लगने लगता है। अनुक्रम तभी संभव है जब हम किसी डिज़ाइन में डिज़ाइन के सभी तत्वों का समावेश करते हैं। अनुक्रम का एहसास तभी होता है जब अभिकल्प में सिद्धांत लगे हों तथा उन सभी सिद्धांतों एवं तत्वों में समावेश से बने हुए अभिकल्प में अनुक्रम का समावेश हो जाता है। अब हम संकेंद्रण सिद्धांत की बात करते हैं, जिसको हम एम्फेसिस भी कहते हैं। इसे केंद्र बिंदु या अवरोध के रूप में भी जाना जाता है। यह एक रचना में उन स्थानों को चिन्हित करता है जो दर्शकों का सबसे अधिक ध्यान आकर्षित करते हैं। आमतौर पर किसी डिज़ाइन में एक प्राथमिक या मुख्य केंद्र बिंदु होता है। एकता सिद्धांत, जिसे हम यूनिटी भी कहते हैं, एकता एक अंतर्निहित सिद्धांत है जो कभी सिद्धांतों या डिज़ाइन के तत्वों को संक्षेप में प्रस्तुत करता है। यह पूरी तरह से सुसंगतता को संदर्भित करता है तथा यह भावना उत्पन्न करता है कि सभी भाग एक समान परिणाम प्राप्त करने के लिए एक साथ काम कर रहे हैं, अर्थात यह सभी भागों को सामंजस्य दिखाता है। लय सिद्धांत, जिसे हम रिदम भी कहते हैं, लय का भी अभिकल्प में अपना ही योगदान है। जब हम आंतरिक सज्जा में डिज़ाइन के सभी तत्वों का समावेश करते हैं तथा डिज़ाइन में सिद्धांतों का भी पालन करते हैं तो हमें रिदम प्राप्त होती है या लय प्राप्त होती है।
सिद्धांतों में लय का योगदान अभिकल्प के लिए आवश्यक है। लय आंतरिक सज्जा में या बाह्य सज्जा में सभी उत्पन्न होती है, जब डिज़ाइन में सभी सज्जा अभिकल्प के तत्व व सिद्धांतों के अनुरूप होता है। अब हम अनुपात की बात करते हैं। रेशियो मीन्स किसी भी अभिकल्प में अनुपात एवं नाप का होना आवश्यक है। बिना अनुपात एवं नाप के कोई भी अभिकल्प पूर्ण नहीं होता। जिस प्रकार बिना अनुपात के भोजन में नमक भोजन को अभोज्य बना देता है, उसी प्रकार किसी आंतरिक सज्जा में किसी अभिकल्प के अनुपात के अनुसार उसमें सभी तत्वों का समावेश करना चाहिए। अभी तक हमने डिज़ाइन या अभिकल्प के तत्वों और सिद्धांतों के बारे में चर्चा करी, जिनका उपयोग हम किसी भी डिज़ाइन को बनाने में और इन डिज़ाइनों का उपयोग हम घर को सुसज्जित करने में करते हैं। तो अब हम बात करते हैं आवास के बारे में। जिस प्रकार समस्त जीव जंतुओं को अपने रहने के लिए एक स्थान की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार मानव को भी आवास की आवश्यकता होती है। आवास वह स्थान है जहाँ हम अपने आप को सुरक्षित पाते हैं। वह जगह जो उसे सुविधा व आराम दे सके, ऐसी व्यवस्था को आवास कहा जाता है। प्रत्येक व्यक्ति की आवास की डिज़ाइन की आवश्यकता अलग अलग होती है। यह डिज़ाइन में वास्तुविद के अनुसार किस प्रकार से फर्नीचर की व्यवस्था की जाए या स्थान को नाप कर डिज़ाइन किया जाए कि हर एक इंच जगह भी बर्बाद ना हो तथा सभी प्रकार से हर कमरे की नाप का मानक साइज़ लेकर हम उस जगह के अनुसार किसी आवास का डिज़ाइन कर पाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि हर मनुष्य का आवास अलग अलग होता है, जो कि उनकी आय और उनके बजट पर निर्भर करता है। डिज़ाइन एवं आंतरिक सज्जा का महत्व। डिज़ाइन से भी आंतरिक सज्जा संभव है। किसी भी आंतरिक एवं बाह्य सज्जा को सुसज्जित करने में अभिकल्प की अहम भूमिका होती है। जब हम डिज़ाइन के तत्व एवं डिज़ाइन के सिद्धांतों का पालन कर किसी अभिकल्प को बनाते हैं तो उस डिज़ाइन में पूर्ण सज्जा का समावेश हो जाता है। आंतरिक सज्जा में डिज़ाइन के तत्वों के होने से सज्जा बहुत आकर्षित लगती है तथा सज्जा में एक नयापन आ जाता है। अभी तक जैसा कि हमने आवास के बारे में पढ़ा और डिज़ाइन के सिद्धांतों और तत्वों के बारे में पढ़ा, उन सबसे यह निष्कर्ष निकलता है कि प्रत्येक मनुष्य को रहने के लिए आवास की आवश्यकता पड़ती है। समाज में विभिन्न आय के वर्गीकरण के अनुसार प्रत्येक मनुष्य की आय एवं उसकी आवश्यकता के अनुसार ही आवास में अभिकल्प को बनाया जा सकता है। प्रत्येक मनुष्य की आय के अनुसार निम्न, मध्यम एवं उच्च आय वाले समाज में रहने वाले सभी व्यक्तियों की आय के अनुसार उनके आवास को सुसज्जित किया जा सकता है।